तो vivian desena को लेकर के जो परसेप्शन था Eisha Singh का, अब वो चेंज हो चुका है। मैंने कहा था ना कि धीरे-धीरे करके हर किसी का परसेप्शन जो है ना वो चेंज होगा। जैसे कि कई सालों से विवियान ने कुछ ऐसे कैरेक्टर्स किए जिससे लोगों को ये लगने लगा कि इसमें बड़ा ही एटीट्यूड होगा, लेकिन जब वो बिग बॉस के घर में आए, अभी इतना ही कम दिन हुआ है, लेकिन लोग समझ पा रहे हैं कि विवियान वैसे नहीं है। इनफैक्ट चाहे वो जनता हो या फिर बिग बॉस के घर में जो ऑडियंस हो या फिर विवियान की को स्टार Eisha Singh क्यों ना हो, Eisha Singh ने विवियान के साथ सिर्फ तुम शो किया हुआ है। उस टाइम वो उनके साथ काफ़ी कट टू कट थी और उनका एक परसेप्शन बना हुआ था विवियान के लिए। लेकिन जब दोनों एक ही शो में एक साथ हैं 24 आवर्स, तो यहाँ पर ईशा का जो परसेप्शन है वो चेंज हो गया है vivian desena के लिए कि इसकी एक अलग साइड भी है। तो फाइनली ये लोग बैठ के आमने सामने बातचीत कर रहे होते हैं, जहां पर Eisha Singh ने कहा कि आ, मतलब मेरा भी तेरे लिए बदला है, जैसे कि परसेप्शन बदला है, मेरा भी तेरे लिए बदला है। हम लोग बहुत ज़्यादा कट टू कट थे, सेट की ये बात करती हुई नजर आती है कि हम लोग बहुत ज़्यादा कट टू कट थे। ये नहीं था कि मुझे तुझसे कोई इशू है, मुझे ऐसा लगता था कि हमारी जो आइडियोलॉजी है वो मैच नहीं करती है। जिसके बाद विवियान कहते हैं कि हम लोग कहाँ पर मिले, ईशा कहती है वर्क प्लेस पर, और वहाँ पर जिसके बाद विवियान का ये भी कहना है कि वहाँ पर मैं अपना फ़ोन भी लेकर के नहीं जाता था, मतलब पर्सनली जो पर्सनल चीज़ें थी वो मैं बाहर रख के आता था, मैं वहाँ पर प्रोफेशनल था। तो यहाँ पर Eisha Singh कहती है कि वही तो मुझे चीज़ें समझ में आई, हम लोग वहाँ बहुत ज़्यादा कट टू कट थे और अब यहाँ आकर के पता चला कि ये एक अलग साइड भी इसकी एग्जिस्ट करती है। जिसके बाद विवियान कहते हैं कि हाँ, मेरे परिवार वाले, मेरे दोस्त, मेरी बीवी भी यही कहती है कि दुनिया वालों को ये जो तुम्हारी एक अलग साइड है ना वो नहीं पता है। तो अब जो दुनिया वाले हैं फाइनली उनको धीरे-धीरे करके पता चल रहा है कि विवियान जैसा उनके कैरेक्टर के हिसाब से लोग समझते थे वैसे नहीं है, लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा कूल बंदे हैं जैसे कि हम देख पा रहे हैं। फिलहाल क्या कहना है आपका, कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए। Thank you.